हमारे चैनल फिल्मी मिमोरीज में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज के वीडियो में बॉलिवूद के फेमस एक्टर, डायरेक्टर और प्रोडिक्सर राकेश रोसन सर जी के फिल्मी करियर के बारे में जानेंगे दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल का वीडियो अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्क्राइब जरूर करें इनके बेटे रितिक रोशन ही बारी वूट के फेमस एक्टर है इनकी पतनी का नाम तिंकी रोशन है दोस्तों इनकी टॉप मूवीज में रही बहू की आवाज जाग उठा इनसान जीवन धारा इनकी टॉप मूवीज में है इनकी production direction में बनने वाली movie कोई मिल गया Krish जो कि ये super hit movie रही इनके direction production बनने वाली movie इनका जन्म 6 सितंबर 1949 को बंबई में हुआ और इनके पिता का नाम रोशन जबकि इनकी माता का नाम इरा रोशन है इनकी सबसे पहली movie जो की 1970 में रीज़ी इसका नाम घर घर की कहानी इसमें राकेश रोशन और बलराज साहनी ली डोल में थे ये movie box office पर average साबित हुई आगली movie IT 1971 में जिसका नाम था मन मंदिर इस movie में संजीू कुमार वहिदा रह्मान और राकेश रोशन ली डोल में देखने को मिले ये movie box office पर average साबित हुई आगली movie IT इसी साल में जिसका नाम था पराया धन इस movie में बलराज सानी हेमा मालनी राकेश रोशन ली डोल में देखने की मिले ये मुवी बाखस आफित पर बलो एवरेज रही। अगली मुई इसी साल में आई थी जिसका नाम था सीमा। इस मुई में राकेश रोसन सीमी ग्रेवाल और कभीर बेदी देखने की मिले। ये मुई बाखस आफित पर हिट साबित हुई। अगली मुई आई थी 1972 में जिसका नाम था बुनियाद इस मुई में राकेश रोषन शत्रभन सिनहा, योगिता बाली और प्राण देखने को मिले। यह मुई बॉक्स आफिस पर फ्लाप रही। अगली मुई आई थी 1973 में जिसका नाम था एक कुमारी एक कुमारा इस मुई में राकेश रोसन लीना चंद्रावर कर और कुमकुम देखने को मिलें बात करें मुवी कि तुमुई बॉक्स आफिस पर एवरेज रही अगली मुई इसी साल में आई थी जिसका नाम था नफरत इस मुई में र राकेश रोसन पर्वीन बॉबी और संजे खान ली डोल में थे इस मुई को बाकस आफिस पर एवरेज करार दिया गया अगली मुई से साल में आये थी जिसका नाम था मद्धोश 살 रिेना राय ली डों में देखने कं मिले इस मुई को बॉक्स आफिस पर फ्लॉप करार दिया गया अगली मुई इसी साल में आई थी जिसका नाम था गूंज इस मुई में राकेश रोशन रीना राय ली डोल में देखने को मिले बात करें मुई कि तो मुई को बॉक्स आफिस पर फ्लॉप करार दिया गया अगली मुई 1975 में आई थी जिसका नाम था आक्रमाण इस मुई में राकेश रोसन, राजेश खन्ना और संजीव कुमार देखने को मिले ये मुई बाक्स आफित पर एवरेज रही अगली मुई आई थी इसी साल में जिसका नाम था खेल खेल में इस मुई में राकेश रोसन, रिशी कपूर, नीतु सिंग, ली डोल में देखने को मिले, ये मुई बॉक्स आफिस पर हिट साबित हुई, अगली मुई आई थी इसी साल में जिसका नाम था जखमी, इस मुई में राकेश रोसन, सुनील दत आशा पारिक रीनोर आय, ली डोल म अगली मुई इसी साल में थी जिसका नाम था जीनी और जानी, इस मुई में राकेश रोसन, महमूद, हेलन देखने को मिले, ये एक कमोडी ड्रामा मुई थी, इस मुई को बाक्स आफिस पर फ्लाप करार दिया गया, अगली मुई इसी साल में थी जिसका नाम था रईस अगली मुई इसी साल में आई थी चलता पुर्जा इस मुई में राजेश खन्ना परवीन बावी और राकेश रोशन थे यह मुई बाक्साफित पर फ्लाप रही अगली मुई आई थी इसी साल में प्रियात्मा इस मुई में राकेश रोशन जीतेंद और नीतू सिंग देखन लिए इस मोई को भाक्साफित पर हेट करार दिया गया अगली मुई आइथी इसे साल में जिसका नाम था हावाएं इस मोई में राकेस लोषन सरजी ने इस्पिशल अपीरंस दिये थे आगली मुई आइथी 17 में जिसका नाम था दिल और दिवार इसमें जितेंदर मौसमी चटर जी और राकेश रोशन ली डोल में थे इस मुई को बाक्षाफित पर एबब एवरेज करार दिया गया अगली मुई ने 178 में आई थी आहूती इस मुई में राजेंद कुमार परवीन बवी राकेश रोश मौसमी चटर जी देखने को मिले यह मुई एवरेज रही अगली मुई आय थी इसी साल में देवता इस मुई में संजीव कुमार राकेश रोशन सवाना आजमी ली डोल में देखने को मिले इस मुई को बाक्षाफित पर हेट करार दिया गया अगली मुई 1989 में आय थी प्रे सबी थुई उखली मुई इस साल में ऑई ती डाओंगी इस विंए में रंधिर पुर राकेश साल में यही जी साल में बिंदिया गोसामी लीड डोल में थे बात करें मुवी कि तुम मुई को बाक्साफिस पर हिट करार दिया गया अगली मुई करें मुई बांज साथ हिट यह अगली मुई सी में आनके दीवाने इस मुई में राके्स रौशं रशी कपूट टी saja मुणीम देखने को मिले यह मो یہ बाक्साफिस पर सले मां एक अग़μी ने इस वह में राकेश रोसन रंजीता कार और मिथिच चक्रवर्ती थे ये मुवी से में हेट रही अगली मुई 1981 में आई थी होटल इस मुई में राकेश रोसन बिंद्योग श्वामी और नवील निश्चल दी डोल में थे ये मुई बाक्साफित पर एवरेस साबित हुई अगली मुई 1981 में आई थी खटा मीठा इस मुई में राकेश रोसन बिंद्योग श्वामी और अशोक कुमार थे ये मुवी डिजास्टर रही अगली मुई 1981 में आई थी भुला न देना इस मुई में राकेश रोसन काजल किरन देखने को मिले ये मुई फ्लाप साबित हुई अगली ये मुवी बाकस अफिस पर फ़लाप रही अगली 180 में आी थी धन्वान इस मुवी में राकेश रोशन राजेस खना और रीना रॉय देखने को मिले ये मुवी फ़लापस साबित हुई अगली मुई इसी साल में आի थी एह हकदार इस मुई में राकेश रोशन बिंद्या गोस्वामी उतपल दट ली डूल में थे यह मूये बाकशाफिस पर एबाव एरेज रही अगली मूय आज थी 1982 में टीस्री आंक इस मूवी में धर्मेंर सत्रुभान सिना राकेस रोसन ली डूल में थे यह मूवी बाकशाफिस बावेरेज रही अगली मुवी 82 में आईथी स्रीमान स्रीमती इस मुवी में राकेश रोसन राखी गुलजार रग और संजीव कुमार थे ये मुवी एवरेज रही अगली मुवी आईथी इसी साल में कामचोर इस मुवी में राकेश रोसन और जया परदा ली डोल में थे ये मुवी बॉक्स आफिस पर एवरेज रही अगली मुवी आई थी इसी साल में बेगुनाहक कैदी इस मुवी में राकेश रोसन आशा सच्देो शक्ती कपूर लीडोल में थे ये मुवी फ्लॉप साबित हुई अगली मुवी आई इसी साल में वकील बाबू इस मुवी में राकेश रोसन शक्षी कपूर और जीनत अमान लीडोल में थे ये मुवी बॉक्स आफिस पर फ्लॉप रही अगली मुवी इसी साल में आई थी वक्त वक्त की बात इस मुवी में राकेश रोसन और रामिस सुरी लीडोल में थे इस movie को box office पर flop करार दिया गया अगली movie इसी साल में आई थी बावरी इस movie में राकेश रोशन और जया परदा लीडोल में थे इस movie को box office पर flop करार दिया गया अगली movie इसी साल में आई थी जिसका नाम था जीवन धारा इस movie में राज बबर राकेश रोशन रेखा लीडोल में थ इस मुवी को बॉक्स आफित पर हिट करार दिया गया अगली मुई थी साल में आई थी जिसका नाम था हत्करी इस मुई में सत्रुभन सिनहा संजीू कुमार राकेश रोशन और रीना रॉय थे यह मुई समी हिट रही अगली मुई 1983 में आई थी शुब कामना इस मुई में राकेश रोशन रती अग्नुहत्री लीड डोल में देखने के मिलें इस मुई को बॉक्स आफित पर एवरेज करार दिया गया अगली मुई इसी साल में आई थी जीत हमारी इस मुई में राकेश रोशन रजनी कांत अनीता राज और र इस मुई में राकेश रोशन राजेश खन्ना और जया परदा देखने को मिलें यह मुई बॉक्स आफित पर एवरेज साबित हुई अगली मुई इसी साल में आई थी जिन्दगी जीने के लिए इस मुई में राकेश रोशन टीना मुनीम राखी गुल जार देखने को मिले ये मुई बाक्स आफित पर flop रही अगली मुई आई थी जाग उठा इंसान इसी साल में इसमें राकेश रोसन मिथुन चक्रवर्ती और शिरी देवी देखने को मिले ये मुई बाक्स आफित पर hit साबित हुई अगली मुई आई थी 1985 में आखिर क्यों इस मुई में राजेश खन्ना राकेश रोसन इसमिता पाट्टिल और तीना मुनिम देखने को मिले ये मुई अवरेज रही अगली मुई इसी साल में आई थी जुल्म का बदला इस मुई में राकेश रोसन अनीता राज और डैनी जंपा लीडोल में थे इस मुई को बाकेश रोसन पर एवरेज करार दिया गया अगली मुई इसी साल में आई थी बहु की आवाज इस मुई में राकेश रोसन सुप्रिया पाठक और नसीरी दुन शान लीडोल में थे ये मुई बाकेश रोसन इसी साल में महा गुरू इस म मुई में राकेश रोषन जीतेंद्र कीमी काटकर पदमीनी कोलहपुरे अमरेशपुरी थे ये मुई फ्लॉप सावित हुई अगली मुई आइथी इसी साल में काला सूरज इस मुई में शतुरगन सिनाया राकेश रोषन और सोलच्छना पंटित लीडोर में थे ये मुई बा मिठ्धुन चक्रती अनिता राज रती अग्योतिर थे ये मुवी अभरेश साबित हुई अगली मुई इसी साल में आई थि अनुभव precious राकेशा और शेकर सुमन रिचा हरमा थे ये मुई साभित हुई अगली मुई आई थिस साल में खामोश Poppy Glone एमे देखने के मिले याम है आगली मूई आएथी इसी साल में मक्कार इस मूई में कम द्रशधी ने स्पेशल अप एंस्ज दिये थे सब्सक्राल इस सेंद्ध में इस उसंख्वत्य स्पष्ट कर में भीण द्रश्वामी एक इसी साल में द्रखिया केस्व में तुन जीनत ले Watts वाज इने दूवरा सारिका और अमजद खान लीडोल में थे यह मुवी बाक्स आफिर पर डिजाश्टर साबित हुई अगली मुवी आईथी 1988 में खून भरी मांग इसको राके सौसन सर्जी ने डारेक्ट किया था इसमें लीडोनियर सत्रुहन सिना रेखा और कबीर वेदी थे यह मुवी हेट र अगली साबिदा को यह धे यह मुवी नियु क्šण तर्जी ने डारेक्ट शौसरं सरे के लिज़ केली स奫े हम अकेले हम अकेले तुम इसने अमिर घान-मनिशा कोया रा राकेस रोंसन से साधियोट फ़ोप रही अगरी मुद 625 में आई थी प्यार दो प्यार लो इसमें भी राकेस रोषन सर्जी इस्वेशल अपीरणस में थे अगली मुई 1996 में आई थी आवरत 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 इसमी राकेश रोसन रेखा और विनोद महरा देखनेक मिले ये मुई डिजाश्टर रही अगली मुए 1999 में आई थी मादार इस मुए में जीतेंद रंधीर कपूर राकेश रोसन रेखा देखने को मिले ये मुए भी डिजाश्टर साबित हुई अगली मुए 2003 में आई कोई मिल गया इसको राकेश रोसन सार जी ने डारेक्शन और प्रोडिशन दोनों किया था इसमें रितिक रोसन प्रिती जन्टा लीड ओल में थे ये मुए सुपर हेट रही अगली मुई 2006 में आई थी क्रिश इसमें भी राकेश होसन सरजी ने प्रोडियूशन और डारेक्शन किया था और ये इसमें इसमें इस्पिसल अपिरेंस दिये थे अगली मुई आई थी उन 2007 में ओम शांती ओम इसमें लीड ओल में शारूखन दीवका पादुकॉर थे राकेश होसन सरजी ने इस्पिसल अपिरेंस दिये थे तो दोस्तों ये राकेश होसन सरजी की आखरी मुई थी इसके बाद इनकी कोई मुई नहीं आई तो दोस्तों ये इनका फिल्मी करियर था आपको इसमें से कौन सी मुई सबसे ज़्यादा पसंद आई कौन सी आपकी फ थैंक्स फूल वीडियो वात्ष्ट